Hi friends, this is Miss Medico Miss Medico channel and today we will discuss about methyl red test that is also called a MR test. हम लोग methyl red test के बारे में पढ़ेंगे जिसको हम लोग एम आर टेस्ट भी बोलते हैं। और हम लोगों ने पिछले लेक्चर में imvic जो है imvic test के बारे में बताया था आपको, जिसमें हमने इंडोल जो है आई वो हमने इंडोल टेस्ट स्टडी किया। आज का डिस्कशन जो है M M is for methyl red methyl red test के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे कि ये टेस्ट किस लिए यूज़ किया जाता है और इसको कौन से बैक्टीरिया दिखाते हैं। इसका प्रिंसिपल सबसे पहले, इसका प्रिंसिपल यही है कि methyl red test जो है इस एम्प्लॉयड इसको किया जाता है to detect the production of sufficient acid during the fermentation of glucose. जब कोई बैक्टीरिया ग्लूकोज की फर्मेंटेशन करता है तो वहाँ पे एसिड बनता है, उसको डिटेक्ट करने के लिए, उस एसिड को डिटेक्ट करने के लिए कि कौन सा बैक्टीरिया एसिड वहाँ पे प्रोड्यूस करता है और कौन सा नहीं करता है, उस प्रोसेस को डिटरमिन करने के लिए, स्टडी करने के लिए हम लोग methyl red test का इस्तेमाल करते हैं। So that pH of the medium falls. हमें पता है जब बैक्टीरिया फर्मेंटेशन करेगा ग्लूकोज की तो वहाँ पे अगर एसिड प्रोवाइड होगा, प्रोड्यूस जो होगा एसिड, वो पीएच फॉल कराएगा और इट्स मेंटेन्ड बिलो 4.5। तो 4 पॉइंट जो है 7 से नीचे जो है वो एसिडिक है, फिर 7 न्यूट्रल है, उसके बाद बेसिक है। तो जब पीएच फॉल होगा तो 4.5 हम कहेंगे कि वहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो एसिडिक बन गया। अगर एनवायरनमेंट एसिडिक बन गया तो हमें पता चलेगा methyl red test से कि ये फर्मेंटेशन ऑफ ग्लूकोज हुई है जो कि बैक्टीरिया ने किया है और इसने एसिड प्रोड्यूस किया है। इसका प्रिंसिपल यही है कि हमें सफिशेंट एसिड प्रोड्यूस होगा वहाँ पे और अगर हमें ग्लूकोज होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा एसिड में। इसका मेथड क्या है? मेथड जो है इसमें हमें स्टेप्स याद रखने हैं चार। सबसे पहले याद क्या करना है, inoculate the test organism in liquid medium. हमें टेस्ट ऑर्गेनिज्म, चाहे हम क्लेबसिएला लेंगे या इकोलाई लेंगे, कोई भी जो ऑर्गेनिज्म है उसको हम लोगों ने इनोकुलेट करना है एक लिक्विड मीडियम में, जिसमें हमने ग्लूकोज फॉस्फेट ब्रॉथ डाली होगी। इस लिक्विड मीडियम में ऑर्गेनिज्म को इनोकुलेट करना है। किसमें? GPB, GPB means glucose phosphate broth inoculate करना है माइक्रो ऑर्गेनिज्म को। उसके बाद इसको इंक्यूबेट करना है रूम टेम्परेचर पे, जो कि है 37 डिग्री फॉर दो से पाँच डेज़ के लिए। दो से पाँच डेज़ के लिए उसको इंक्यूबेट करना है 37 डिग्री सेल्सियस पे। उसके बाद क्या करना है, five drops of zero point zero four percent solution डालना है, methyl red, methyl red solution डालना है 0.04%, इसके पाँच ड्रॉप्स डालने हैं। उसके बाद इस जो हमने ब्रॉथ लिया है, जो हमने जिसको दो से पाँच दिन के लिए रखा है, जिसमें हमने अब methyl red भी डाला है, उसको मिक्स वेल करना है और फिर रिजल्ट करना है रीड इमीडिएटली। तो रिजल्ट में हम लोग क्या देखेंगे, यह हमने यहाँ पे ग्लूकोज फॉस्फेट ब्रॉथ डाला और इसके बाद इस पर प्लस ऐड किया हमने methyl red solution 0.04% methyl red.
तो रिजल्ट देखेंगे, अगर ब्राइट रेड कलर था इसका, मतलब इसका ब्राइट रेड कलर ही रहा तो दैट मीन्स यहाँ पे पॉजिटिव methyl red test है। अगर इसका कलर चेंज हुआ येलो तो उसको इसका मतलब ये है कि ये जो है यहाँ पे एसिड प्रोड्यूस नहीं हुआ है, दैट मीन्स येलो कलर आ गया है। तो पॉजिटिव कब बोलेंगे? जब वहाँ पे रेड कलर होगा, नेगेटिव तब बोलेंगे जब येलो कलर होगा प्रोड्यूस वहाँ पे, जब methyl red डालेंगे ग्लूकोज फॉस्फेट ब्रॉथ को। तो अगर वहाँ पे पॉजिटिव रिजल्ट आया, methyl red पॉजिटिव बैक्टीरिया होंगे, अगर ऐसा होगा तो हमें पता चलेगा इकोलाई ये दिखाता है, शिजेला दिखाता है, या लिस्टीरिया मोनोसाइटोजेनीज जो है वो दिखाता है ये वाला एम आर टेस्ट। अगर वहाँ पे नेगेटिव हुआ यानी कि येलोविश कलर होगा तो हमें ये ऑर्गेनिज्म्स जो कि क्लेबसेला है ये नहीं कर पाते हैं fermentation to acid, Enterobacter family है तो ये नेगेटिव methyl red test दिखाते हैं। Positive methyl red test bacteria E coli, Shigella और लिस्टीरिया मोनोसाइटोजेनीज याद रहे। और जो नेगेटिव एमआर टेस्ट बैक्टीरिया है वो है क्लेबसेला और एंटेरोबैक्टर। ये था methyl red test के बारे में। I hope आपको अंडरस्टैंड हुआ होगा। अगर आपको कोई क्वारी है तो वीडियो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कीजिएगा। Please subscribe my channel miss medico miss medico. Thank you so very much.